Hello everyone, myself doctor Pulkit sharma. तो आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे आपके NEET 2024 का ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू और राउंड थ्री का कट ऑफ का ट्रेंड किस तरीके से रह सकता है, पिछले साल की तुलना में आपके ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू और राउंड थ्री का कट ऑफ किस तरीके से नीचे जा सकता है, किस तरीके से कट ऑफ के नीचे जाने की संभावना है, रीजन के साथ में, पूरे लॉजिक के साथ में आज के इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा, क्योंकि आपके स्टेट कोटा के राउंड वन के रिजल्ट आ चुके हैं सभी स्टेट्स के लगभग। तो स्टेट कोटा के राउंड वन के रिजल्ट से क्या एनालिसिस सामने निकल के आ रहा है, कौन सी ऐसी चीज़ें निकल के आ रही है सामने जिससे अपने को ये क्लियर पता लग रहा है कि आपके ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू और राउंड थ्री का कट ऑफ पिछले साल की तुलना में काफ़ी नीचे जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा, सारी चीज़ें मैं लॉजिक के साथ आपको समझाऊंगा। तो पूरे वीडियो को आप कंप्लीटली देखना जिससे कि आपको चीज़ें क्लियरली समझ में आ पाए, ठीक है। तो अभी जो ट्रेंड आया है आपके NEET 2024 का, जो स्टेट के राउंड वन के रिजल्ट्स आए उसके बेसिस पे देखो क्या है, जो लो कट ऑफ स्टेट हुआ करते थे ना, जैसे महाराष्ट्र हुआ, मध्य प्रदेश हुआ, उत्तराखंड हुआ, जिनका cut off all India quota से कम हुआ करता था, उनका कट ऑफ अभी राउंड वन का अपने स्टेट कोटा का कट ऑफ इंक्रीज हो गया है, ठीक है। और जो हाई कट ऑफ स्टेट हुआ करते थे जैसे उत्तर प्रदेश, Rajasthan, इन सभी स्टेट्स का कट ऑफ पिछले साल की तुलना में राउंड वन में नीचे गया है। तो इस ट्रेंड से अपने को क्या समझ आता है, तो इस ट्रेंड से अपने को ये समझ आता है जो हाई कट ऑफ स्टेट हुआ करते थे, जिन स्टेट्स का cut off all India quota से ज़्यादा जाया करता था, जैसे Rajasthan की बात करूं, उत्तर प्रदेश की बात करूं, वहां पे कट ऑफ थोड़ा सा कम गया है, नीचे की तरफ शिफ्ट हुआ है। इसकी वजह से क्या होता था, जो पीछे की रैंक्स वाले बच्चे होते थे इन स्टेट्स में, जैसे Rajasthan में तेरह हज़ार रैंक पे मिला राउंड वन में, मान लीजिए लास्ट राउंड में सत्रह हज़ार अट्ठारह हज़ार तक मिल जाता है, तो जो सत्रह हज़ार अट्ठारह हज़ार रैंक वाले बच्चे हैं वो सारे के सारे बच्चे ऑल इंडिया कोटा में शिफ्ट होंगे। तो ऐसे में अगर आप देखोगे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड अगर ऑल इंडिया कोटा का कट ऑफ जाता है मान लीजिए, तो सत्रह हज़ार से लेके पच्चीस हज़ार तक के सारे बच्चे ऑल इंडिया कोटा में जाएंगे, उनके पास में स्टेट कोटा में ऑप्शन नहीं रहेगा। यही कट ऑफ आपका सेवनटीन थाउजेंड की जगह मान लीजिए ट्वेंटी थाउजेंड चल जाए या ट्वेंटी वन थाउजेंड चल जाए, तो आप सिर्फ देखोगे कि ट्वेंटी वन थाउजेंड से लेके ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के बीच के रैंक के स्टूडेंट ही आपके ऑल इंडिया कोटा में जाएंगे, जिससे कि ऑल इंडिया कोटा में कॉम्पिटिशन कम हो जाएगा। हालांकि हाइपोथेटिकली मैं बात कर रहा हूँ, ट्वेंटी वन थाउजेंड जाना Rajasthan का पॉसिबल नहीं है, मैं सिर्फ एग्जाम्पल के थ्रू बता रहा हूँ। एग्जैक्टली मैं आपको बताऊंगा भी किस तरीके से आपके जो हाई कट ऑफ स्टेट्स हुआ करते थे उनका कट ऑफ नीचे की तरफ शिफ्ट हुआ है, कितना नीचे की तरफ शिफ्ट हुआ है और किस तरीके से फायदा होगा, और किस तरीके से जो लो कट ऑफ स्टेट्स हुआ करते थे उनका कट ऑफ थोड़ा ऊपर की तरफ गया है, ठीक है। इससे चीज़ें थोड़ी सी बैलेंस हो रही हैं। लो कट ऑफ स्टेट्स है उनका कट ऑफ थोड़ा ऊपर जा रहा है और जो हाई कट ऑफ स्टेट्स है उनका कट ऑफ थोड़ा नीचे की तरफ जा रहा है, तो चीज़ें थोड़ी बैलेंस हो रही हैं। अब मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से आपका कट ऑफ इस साल डिक्रीज होगा। अब मैं यहाँ पे दो स्टेट्स का एग्जाम्पल आपको बता देता हूँ। इनके 2023 और 2024 में स्टेट के राउंड वन का कट ऑफ को मैं कंपेयर करके आपको बताऊंगा। उत्तर प्रदेश की अगर मैं बात करूँ तो उत्तर प्रदेश में राउंड वन का कट ऑफ पिछले साल था twenty thousand nine hundred and थर्टी, इस साल ये गया है आपका 23,776। तो आप देखोगे पिछले साल तक 21,000 रैंक के बाद के सारे बच्चे जो उत्तर प्रदेश के थे ऑल इंडिया कोटा में जा रहे थे, क्योंकि ऑल इंडिया कोटा में आपका 23,600 के आसपास तक मिला था। तो जो 21,000 से लेके 23,600 के बीच के जो बच्चे थे जो उत्तर प्रदेश के थे, उनके पास सिर्फ एक ऑप्शन बचता था कि वो ऑल इंडिया कोटा में जाएं। अभी ऑलरेडी आपको उत्तर प्रदेश में 23,776 तक मिल चुका है स्टेट के राउंड वन के थ्रू, और ये कट ऑफ और नीचे की तरफ जाने की संभावना है, क्योंकि अभी राउंड वन में आपका फ्री एग्जिट भी है, काफ़ी सारी सीटों पर रिपोर्टिंग भी नहीं होगी, काफ़ी सारी सीटें आपकी वैकेंट रहने वाली है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के राउंड टू में कुछ नए कॉलेजेस भी खुल सकते हैं। तो ऐसे में आप देखोगे उत्तर प्रदेश जो एक हाई कट ऑफ स्टेट है, जहाँ पे जो स्टूडेंट जो 21,000 रैंक के बाद के स्टूडेंट हुआ करते थे उनके पास सिर्फ ऑल इंडिया कोटा का एक ऑप्शन बचता था। अभी ऑलरेडी उनके उत्तर प्रदेश के स्टेट में 23,700 से ऊपर तक कॉलेजेस मिल चुके हैं और, और भी बाद तक कॉलेज मिलने की संभावना है। अगर मैं बात करूँ एक लो कट ऑफ स्टेट की, Maharashtra low cut off state मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इसका cut off all India quota के कंपैरिजन में कम रहता है। तो महाराष्ट्र का कट ऑफ पिछले साल राउंड वन में था 36,436, 36,436 में यूआर कैटेगरी में महाराष्ट्र में राउंड वन में कॉलेज मिला था पिछले साल। इस बार ये कट ऑफ इंक्रीज हो गया है, कट ऑफ इंक्रीज हो गया आपका 33,359 हो गया है। ऐसा ट्रेंड आपको काफ़ी सारे स्टेट्स में देखने को मिलेगा। जो लो कट ऑफ स्टेट्स है वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कट ऑफ थोड़ा इंक्रीज हो रहा है, मतलब कंपटीशन इस बार जो डिस्ट्रीब्यूटेड है काफ़ी इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है सभी स्टेट्स के अंदर, ठीक है। हालांकि अभी भी Rajasthan, UP high cut off states ही हैं, पर वो थोड़े से लो कट ऑफ की तरफ जा रहे हैं और जो लो कट ऑफ स्टेट्स थे उनका कट ऑफ थोड़ा ऊपर की तरफ जा रहा है, तो चीज़ें बैलेंस हो रही हैं। किस तरीके से इसकी वजह से आपको ऑल इंडिया कोटा की कट ऑफ में फायदा होगा वो मैं आपको डिटेल में और समझा देता हूँ। तो देखो हाई कट ऑफ स्टेट्स में जो ट्रेंड है वो इस तरीके का ट्रेंड है कि उनकी कट ऑफ थोड़ा नीचे की तरफ गई है राउंड वन के अंदर। अगर मैं उत्तर प्रदेश की बात करूँ स्पेसिफिकली, तो पिछले साल राउंड वन में उत्तर प्रदेश में यूआर कैटेगरी में आपको 20,930 तक ही कॉलेज मिल पाया था, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज। इस बार ये राउंड वन की कट ऑफ है 23,776। तो आप ये देखोगे कि पिछले साल जैसे कि ऑल इंडिया कोटा की जो कट ऑफ थी वो 23,600 के आसपास थी, तो 21,000 से लेके 23,600 के बीच में जो आपके उत्तर प्रदेश के स्टूडेंट थे लगभग 400 के आसपास स्टूडेंट थे। तो अभी वो 400 के आसपास स्टूडेंट जो पिछले साल ऑल इंडिया कोटा में गए थे वो सारे के सारे स्टूडेंट इस बार स्टेट कोटा के अंदर शिफ्ट हो गए, और इनमें से कोई भी स्टूडेंट ऑल इंडिया कोटा में इस रैंक पे बिल्कुल भी नहीं जाएगा, क्योंकि ऑल इंडिया कोटा में इनको जो कॉलेजेस मिलेंगे नॉर्थ ईस्ट और साउथ इंडिया के नए कॉलेजेस मिलेंगे, बहुत दूर के कॉलेजेस मिलेंगे। इससे बेटर है कि वो उत्तर प्रदेश के नए कॉलेजेस ले ले। तो ऐसे में आपके जो 400 से 500 एक्स्ट्रा बच्चे उत्तर प्रदेश के ऑल इंडिया कोटा में पिछले साल गए थे इन रैंक्स पे 21,000 से लेके आपकी 23,700 के बीच की रैंक्स में, इनफैक्ट आपका यूपी का कट ऑफ अभी और नीचे की तरफ जाने की संभावना है। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कुछ नए मेडिकल कॉलेज आपके और ऐड हो सकते हैं, इसके अलावा कुछ सीटों पर रिपोर्टिंग नहीं भी होगी, बाकी के बच्चे ऑल इंडिया कोटा में भी जाएंगे यूपी के, तो कुछ सीटें और ऐड होंगी, इसकी वजह से ये कट ऑफ और नीचे की तरफ जा सकता है। तो आप देखोगे जो 400 से 500 बच्चे जो एक्स्ट्रा होते थे 21,000 से लेके 23,700 के बीच जो यूपी से बिलोंग करते थे वो सारे स्टूडेंट ऑल इंडिया कोटा में पिछले साल जाया करते थे। अभी वो सारे स्टूडेंट अपने स्टेट कोटा के थ्रू कॉलेज लेंगे। तो ऑल इंडिया कोटा में 400 से 500 स्टूडेंट जो टॉपर हुआ करते थे 25,000 में जिनकी रैंक हुआ करती थी, वो आपके ऑल इंडिया कोटा में नहीं जाएंगे। वो सारे के सारे स्टूडेंट यूपी के स्टेट कोटा से कॉलेज लेंगे, जिसकी वजह से ऑल इंडिया कोटा में आपका कंपटीशन थोड़ा कम होगा। उत्तर प्रदेश एक हाई कट ऑफ स्टेट हुआ करता था जिसके काफ़ी सारे बच्चे ऑल इंडिया कोटा में जाया करते थे। इस बार आपके उत्तर प्रदेश के कम संख्या में बच्चे ऑल इंडिया कोटा की सीटों को लेंगे, जिसकी वजह से ऑल इंडिया कोटा का कट ऑफ नीचे की तरफ जाएगा। अगर मैं आपको दूसरा एग्जांपल बताऊं तो आप देख सकते हो उत्तराखंड, जहां पे NEET 2023 में राउंड वन में यूआर कैटेगरी में आपको 35,121 तक कॉलेज मिल गया था। इस बार NEET 2024 में आपको राउंड वन में 32,929 तक ही मिला है। तो उत्तराखंड जो कि एक लो कट ऑफ स्टेट था, जिसका कट ऑफ अभी इंक्रीज हो गया है। तो इस तरीके से कंपटीशन इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हुआ है, जहां पे कट ऑफ कम हुआ करता था वहां कट ऑफ इंक्रीज हो गया है, और जहां पे ज़्यादा हुआ करता था वहां थोड़ा नीचे की तरफ शिफ्ट हो गया है। तो अब अपन बात कर लेते हैं उन रीजंस के बारे में जिनकी वजह से ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू और राउंड थ्री का कट ऑफ नीचे की तरफ जाएगा। सबसे पहले फैक्टर है यूपी का फैक्टर, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया। यूपी में आपको स्टेट के राउंड वन में काफ़ी नीचे तक कॉलेजेस ऑलरेडी मिल चुके हैं। यूपी एक हाई कट ऑफ स्टेट हुआ करता था, यहाँ के काफ़ी सारे बच्चे ऑल इंडिया कोटा में सीट लेने जाया करते थे, क्योंकि उनको स्टेट कोटा से कॉलेजेस नहीं मिलते थे 21,000 रैंक के बाद में। अभी ऑलरेडी 23,700 से ऊपर कॉलेजेस मिल चुके हैं और अभी ये आपका 25,000 तक भी जा सकता है, डिपेंड ऑन कितनी नए कॉलेज आपके राउंड टू में ऐड होते हैं और कितनी सीट्स वैकेंट होती हैं आपके राउंड टू के लिए। तो एक high cut off state UP इस बार नहीं है, कट ऑफ आपका ऑल इंडिया कोटा के सिमिलर हो चुका है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं बिहार की काउंसलिंग का फैक्टर, पिछले साल जैसे कि आपको पता होगा बिहार की काउंसलिंग काफ़ी डिले हो गई थी, जिसकी वजह से बिहार के सारे जो टॉपर्स थे ऑल इंडिया कोटा में चले गए थे, क्योंकि उनको कंफर्म नहीं था बिहार में कितनी सीटें बचेंगी, उनको कॉलेज मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा। उधर ऑल इंडिया कोटा का थर्ड राउंड भी खत्म होने जा रहा था, फिर स्टेट के लिए वेट करना उनको रिस्की लगा। इसकी वजह से हुआ क्या कि बिहार की कट ऑफ तो स्टेट कोटा की कम चले गई, क्योंकि बिहार के सारे टॉपर्स ऑल इंडिया कोटा में चले गए थे। पर इस साल क्या होगा, बिहार की काउंसलिंग टाइम पे होगी, इसकी वजह से कंपटीशन जो पिछले साल अननेसेसरी ऑल इंडिया कोटा में बढ़ा था, इस बार बिहार की वजह से नहीं बढ़ेगा। बिहार के स्टेट कोटा की कट ऑफ में आपको नुकसान हो सकता है अगर आप बिहार से बिलोंग करते हो तो। वहां पे आपको कॉलेजेस पिछले साल जिस स्टेट रैंक पे मिले थे उससे ऊपर स्टेट रैंक पे जा सकते हैं, मतलब उससे बेटर स्टेट रैंक आपको लानी पड़ सकती है सेम कॉलेजेस के लिए। पर अगर आप ऑल इंडिया कोटा की कट ऑफ के हिसाब से बात करो तो बिहार की काउंसलिंग टाइम पे होने की वजह से आपकी ऑल इंडिया कोटा की कट ऑफ नीचे की तरफ शिफ्ट होगी। इसके अलावा अपन नेक्स्ट फैक्टर के बारे में बात कर लेते हैं। हालांकि इतना बड़ा फैक्टर अभी नहीं है, पर फिर भी राजस्थान में कट ऑफ पिछले साल की तुलना में राउंड वन की कम गई है। इस बार आपको यूआर कैटेगरी में राजस्थान में तेरह हज़ार से नीचे तक कॉलेजेस मिले हैं, तो राजस्थान की कट ऑफ आपकी राउंड वन की कम गई है पिछले साल की तुलना में। तो अगेन वही सिचुएशन जो यूपी वाली जो मैंने आपको बताई, जब जब आपकी ये हाई कट ऑफ स्टेट्स की कट ऑफ आपकी नीचे की तरफ शिफ्ट होगी तो सीधा सा मतलब ये है कि इन स्टेट्स के कुछ बच्चों को एक्स्ट्रा सीट मिल रही है स्टेट कोटा में, फिर इन स्टेट्स के जो बच्चे ऑल इंडिया कोटा में आया करते थे वो थोड़े कम आएंगे, इसकी वजह से ऑल इंडिया कोटा में कंपटीशन थोड़ा सा कम होगा। ये चीज़ आपको सीधी समझनी है। तो Rajasthan में भी इसी तरीके का ट्रेंड है, हालांकि उत्तर प्रदेश जितना तो नहीं है, पर पिछले साल की तुलना में Rajasthan की जो कट ऑफ थी राउंड वन की, उससे नीचे तक कॉलेजेस मिले हैं। ठीक है, इसके अलावा आपके ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू में कुछ नए कॉलेजेस ओपन हो सकते हैं, जिसकी वजह से आपको फायदा हो सकता है नई सीट्स इंक्रीज होने की वजह से। स्पेसिफिकली अगर ये हाई कट ऑफ स्टेट्स में सीटें इंक्रीज होती हैं, जैसे यूपी में बढ़ती हैं या फिर Rajasthan में बढ़ती हैं, तो कट ऑफ में आपको डबल फायदा होगा। मतलब उन हाई कट ऑफ स्टेट्स की कट ऑफ तो नीचे जाएगी ही जाएगी, इसकी वजह से उन हाई कट ऑफ स्टेट्स के कुछ एक्स्ट्रा बच्चों को स्टेट कोटा में कॉलेजेस मिलेंगे, फिर उन हाई कट ऑफ स्टेट्स के कम बच्चे ऑल इंडिया कोटा में आएंगे कॉलेज के लिए, जिसकी वजह से ऑल इंडिया कोटा का कट ऑफ भी नीचे की तरफ जाएगा। ठीक है, इसके अलावा आपका जो ट्रेंड मैंने आपको बताया, कट ऑफ इंक्रीज हो रहा है लो कट ऑफ स्टेट्स में और आपका कट ऑफ डिक्रीज हो रहा है हाई कट ऑफ स्टेट्स में, जिससे कि आपकी कट ऑफ थोड़ी सी बैलेंस हो रही है। इसके अलावा आपकी 70% सीट्स आप देखोगे ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू का जब सीट मैट्रिक्स आएगा तो आप देखोगे 70% के आसपास सीटें आपकी वैकेंट रहने वाली है, जिन पे स्टूडेंट्स ने रिपोर्टिंग नहीं करी होगी, क्योंकि आपका ऑल इंडिया कोटा का राउंड वन फ्री एग्जिट होता है। तो अभी इस ट्रेंड की वजह से आपके जो हाई कट ऑफ स्टेट हुआ करते थे उनमें कुछ एक्स्ट्रा बच्चों को 85% स्टेट कोटा में कॉलेजेस मिले हैं, जिससे उन स्टेट के कम बच्चे 15% ऑल इंडिया कोटा में सीटें लेने के लिए जाएंगे। इसकी वजह से आपके 15% ऑल इंडिया कोटा में आपके कम बच्चे होंगे जिनकी रैंक 25,000 के अंदर है, 20,000 के अंदर है। इस तरीके के बच्चे पिछले साल की तुलना में कम होंगे। जब अगर किसी हाई कट ऑफ स्टेट की कट ऑफ डिक्रीज होती है तो कंपटीशन ऑल इंडिया कोटा में ऑटोमेटिकली कम होता है। इसकी वजह से आपके ऑल इंडिया कोटा का कट ऑफ नीचे की तरफ शिफ्ट होगा। अगर आपके लो कट ऑफ स्टेट का कट ऑफ इंक्रीज होता है तो आप ये समझिए, अगर जैसे किसी स्टेट का कट ऑफ पिछले साल राउंड वन का 35,000 था, इस बार 32,000 है, तो इसकी वजह से ऑल इंडिया कोटा पे कोई इंपैक्ट नहीं पड़ रहा है। कि आप ये मान के चलिए ऑल इंडिया कोटा का कट ऑफ 35,000 या 32,000 इससे ऊपर ही रहने वाला है, 25,000 26,000 जितना भी रहे पर इससे ऊपर ही रहने वाला है। इसकी वजह से आपके स्टेट कोटा, जो स्पेसिफिक स्टेट कोटा है जिसका कट ऑफ इंक्रीज हुआ है 35 से 32,000 हुआ है, उसको नुकसान हो सकता है, उस स्टेट के बच्चे को नुकसान हो सकता है। जैसे किसी की रैंक 33,000 है, 34,000 है, तो उसको कॉलेज मिलने में दिक्कत हो सकती है, पर इसकी वजह से आपके ऑल इंडिया कोटा के कट ऑफ पे कोई नुकसान नहीं होगा। इस तरीके से आपकी कट ऑफ थोड़ी बैलेंस होती है, कम वालों की थोड़ी ज़्यादा, ज़्यादा वालों की थोड़ी कम होती है, तो कट ऑफ थोड़ी बैलेंस होती है और ऑल इंडिया कोटा में आपको ये फ़ायदा देखने को मिलता है। I think आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। इसके अलावा देखो मेजर काउंसलिंग आपके ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू से स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि राउंड वन तो आपका फ्री एग्जिट होता है, वहाँ पे आपको इतना सोचने की जरूरत नहीं पड़ती, पर राउंड टू में आपको अच्छे से काउंसलिंग करानी है। इसके लिए आप personalise counselling program ज्वाइन कर सकते हैं। कैसे ज्वाइन करना है, आपको इस नंबर पे, स्क्रीन पे जो दिख रहा है इस नंबर पे Whatsapp पे मैसेज करना है। ठीक है, इसके अलावा आप प्लान वन और प्लान टू ज्वाइन कर सकते हैं। गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की काउंसलिंग के लिए भी है और प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की काउंसलिंग के लिए भी है। इसमें आपको बॉन्ड की पीडीएफ, NEET पीजी की कितनी सीट्स हैं, किस स्टेट में कहाँ पे ज़्यादा सीट है, उस अकॉर्डिंगली आप कॉलेज चूज़ कर सकते हो।
आपको 15% ऑल इंडिया कोटा का बेस्ट प्रेफरेंस लिस्ट मिलेगी, जिससे आपको अपनी रैंक के हिसाब से बेस्ट मेडिकल कॉलेज मिल सके। Whatsapp ग्रुप में आपको ऐड कर दिया जाएगा, जिससे टाइमली आपको सारे नोटिफिकेशन मिल सके। कॉलेज की फ़ीस और इस्टेब्लिशमेंट ईयर का आपको पीडीएफ मिलेगा। 85% स्टेट कोटा का प्रेफरेंस लिस्ट मिलेगा, लास्ट ईयर का डाटा मिलेगा, राउंड 1 2 3 का cut off wise, college wise, category wise. इसके अलावा आपको मेन इंपॉर्टेंट डिसीजन मेकिंग में मदद होने वाली है। आपको कहाँ कॉलेज लेना है, ऑल इंडिया कोटा में लेना है, स्टेट कोटा में लेना है, आपके लिए बेनिफिशियल कहाँ पे कॉलेज लेना होगा, फर्स्ट सेकंड थर्ड राउंड किस में लेना बेनिफिशियल होगा, वो सारे इंपॉर्टेंट डिसीजन मेकिंग में आपकी हेल्प हो जाएगी। Whatsapp पे असिस्टेंस मिलेगी फाइनल राउंड ऑफ काउंसलिंग तक। इसके अलावा आप प्लान टू ज्वाइन करते हो तो प्लान वन के फीचर्स के साथ में आपको कॉलिंग असिस्टेंस भी मिलता है। फाइनल राउंड ऑफ काउंसलिंग तक कैसे ज्वाइन कर सकते हो, आपको इस नंबर पे Whatsapp पे मैसेज करना है। याद रखिएगा, कॉल मत कीजिएगा। जब आप कॉलिंग असिस्टेंस के लिए ज्वाइन करोगे तो आपको दूसरा नंबर प्रोवाइड कराया जाएगा। आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल का नाम NEET INFO है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखा है, वहाँ पे आपको important information all India quota की काउंसलिंग या स्टेट कोटा की काउंसलिंग से रिलेटेड मिलती रहती है। Thanks for watching the video. मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। बाय।